हेलो फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं आपके लिए आज मैं बहुत अच्छी और बहुत ही सस्ता सा नाश्ता लेके आई हूँ। एकदम हेल्दी भी ये है। इसको आप एक बार अगर बना लेंगे ना तो आप कहीं भी इसे लेके आप जा सकते हैं। ये ऐसा नाश्ता है, आप देख सकते हैं देखने में भी कितना अच्छा ये नाश्ता लग रहा है। तो ये नाश्ता को आप बनाने के बाद कम से कम इसको 20 दिन तक इसको स्टोर करके आप रख सकते हैं और इसको खा सकते हैं और कहीं भी इसको लेके जा सकते हैं। आप देख सकते हैं ये नाश्ता कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो ये नाश्ता हम कैसे बनाएंगे, तो चलिए हम देखते हैं ये नाश्ता का। के लिए हमें सबसे पहले चाहिए फ्रेंड्स गेहूं का आटा। तो मैं ये कप से एक कप गेहूं का आटा ले रही हूँ। अब हमें क्या करना है, मैं इसी कप से आधा के आधा कप आप देख सकते हैं मैं सूजी ले रही हूँ। ये बारीक वाला सूजी है, इसको भी हमें इसमें डाल देना है। और अब हमें इसमें क्या करना है फ्रेंड्स, इसमें मैं डाल रही हूँ एक मैं छोटे साइज का प्याज ले रही हूँ, थोड़ा सा धनिया पत्ता, मैं एक चम्मच के करीब मैं यहाँ पे चना का दाल है, आधा चम्मच यहाँ पे जीरा, थोड़ी सी करी पत्ता जिसको हमने इस तरीके से काट लिया है, और दो हरी मिर्च हम ले रहे हैं। मिर्च आप अपना अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इस सबको हमें पहले इसमें डाल देना है। ये सब हमें डालने के बाद हमें क्या करना है, मैं थोड़ी सा तिल ले रही हूँ, वाइट वाला है, आपके पास जो भी है वो तिल इसमें आप डाल सकते हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अगर ब्लैक वाला है तो आप वही डाल दें। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद हम इसमें क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसमें मैं बड़े चम्मच से दो चम्मच के करीब इसमें मैं तेल डालूंगी। और उसके बाद इसको हम क्या करेंगे, इसको हाथों से पहले अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है इस तरीके से, जैसे आप मोयन लगाते हैं सेम तरीके से हमें इसमें मोयन दे देना है। सकते हैं इसमें हमने मोयन दे दिया है। अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसका एक डो हमें बना लेना है। ज़्यादा एक बार में हम पानी डाल के नहीं बनाएंगे, क्योंकि आटा रोटी जैसे बनाते हैं वैसा डो बन, हमें रोटी के जैसा नहीं बनाना है, उससे थोड़ा सा हमें इसको टाइट ही रखना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको हम बनाएंगे। देख सकते हैं हमें ये इतना ही टाइट चाहिए, हमें ज़्यादा इसको सॉफ्ट नहीं करना है। तो अब मैं इसको क्या करूँगी फ्रेंड्स, इसको पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देती हूँ और तब तक हम बाकी का काम कर लेते हैं। पाँच मिनट हो चुका है, ये अच्छे से फूल गया है। तो एक बार फिर हम क्या करेंगे, इसको हाथों से इस तरीके से इसको मिक्स हम कर लेंगे। और इसको मिक्स करने के बाद हमें क्या करना है, थोड़ा-थोड़ा हम इसमें से पोर्शन लेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं लेंगे।
इतना बड़ा बड़ा हमें पोर्शन लेना है और हमें इसको राउंड राउंड पहले कर लेना है। तो सारे को मैं पहले राउंड राउंड कर लूँगी, फिर बाद में बताती हूँ इसको हमें क्या करना है। देख सकते हैं हमने इसको इस टाइप से बना लिया है। तो अब इसे हमें क्या करना है फ्रेंड्स, क्या करना, हमें एक ये लेना है, इसको थोड़ा सा दबा के हमें बेलन से इसको अच्छे से, ज़्यादा पतला भी नहीं ज़्यादा मोटा भी नहीं, इसको हमें बेल लेना है। इसमें हमें आटा उटा कुछ भी नहीं लगाना है। देख सकते हैं कितना आसानी से ये बेल चुका है। तो इतना ही मोटा हम, मेरे पास जितना है सबको मैं पहले बेल लूँगी। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये सबको हमने बेल लिया है। तो अब आगे हमें क्या करना है, तो आप देख सकते हैं ये तेल गर्म हो चुका है। इसे हमें ज़्यादा हीट नहीं करना है, मीडियम ही रखना है। और इसको हम लेंगे और इसमें डालते जाएंगे। एक बार में जितना आए उतना ही डालें और ज़्यादा हाई करके हम फ्राई नहीं करेंगे, एकदम लो करके ही इसको हम फ्राई करेंगे। नहीं तो क्या होगा, ऊपर से जल जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा, पूरी के तरह ये बन जाएगा। हमें इसे पूरी के तरह नहीं बनाना है, तो इसके लिए इसको हम आराम आराम से पहले फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स ये हो चुका है, इसको हमें इससे ज़्यादा इसको हमें लाल नहीं करना है, यानी फ्राई नहीं करना है। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा देखने में लग रहा है। तो मेरे पास जितना है सबको मैं सेम तरीके से इसको मैं फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये बन के रेडी हो गया है और देखने में भी ये कितना अच्छा लग रहा है। तो इसको तो एक बार बनाना बनता है, तो एक बार इसको ज़रूर आप बनाइए और खाइए और मुझे भी बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी, ताकि मैं आपके लिए इससे भी अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आऊँ। तो तब तक के लिए बाय।